जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगस्त माह के चौथे सप्ताह के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये अगस्त माह का अंतिम सप्ताह कैसा रहेगा, यानी 22 अगस्त से 28 अगस्त तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है और इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थितियां कैसी होंगी, क्या शुभ पर्व होंगे, क्या शुभ तिथि होगी, क्या योग बनेंगे और वो आपकी दिनचर्या को किस तरह से प्रभावित करेंगे, आपकी शिक्षा को, आपके निजी जीवन को, आपके प्रेम जीवन को, आपके करियर को, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, नौकरी, व्यापार, दुकान, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं। पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि 22 अगस्त से 28 अगस्त तक का समय आपके लिए कैसा रहेगा। ये जो सप्ताह है ये बेहद खास सप्ताह होने वाला है क्योंकि इस सप्ताह की शुरुआत बहुत शुभ तरीके से हो रही है। देखिए, 22 अगस्त का जो दिन है ये भाद्रपद महाशुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है और इस दिन साध्य योग बन रहा है, शुभ योग भी बन रहा है, रवि योग भी बन रहा है और इस दिन हस्त नक्षत्र रहेगा शाम सात बजकर ग्यारह मिनट तक, उसके बाद चित्रा नक्षत्र लग जाएगा। चंद्रमा इस दिन कन्या राशि में होंगे और 28 अगस्त चंद्रमा धनु राशि में होंगे, यानी चार भावों में यहाँ चंद्रमा रहने वाले हैं। आपके लिए ये चंद्रमा की स्थिति बारहवें भाव में, प्रथम भाव में, द्वितीय में और तृतीय में होगी। ये चार भाव आपकी सक्रिय अवस्था में होंगे। इसी के अनुसार आपकी जो दिनचर्या है वो परिवर्तित होगी क्योंकि ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। अगर इस सप्ताह की शुरुआत की बात करें तो ये शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि है जो कि गणेश चतुर्थी का पर्व इस दिन से मनाया जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन भगवान गणेश जी का जन्म हुआ था और भगवान गणेश सबसे जल्दी शीघ्र ही फल देने वाले देव माने जाते हैं क्योंकि भगवान गणेश विघ्नहर्ता हैं, प्रथम पूजनीय देव हैं। इस दिन से ये गणेश उत्सव शुरू होगा और 10 दिनों तक लगातार चलेगा। 1 सितंबर तक ये चलने वाला है। इस दिन जो 22 अगस्त का दिन शनिवार का दिन है, इस दिन गणेश जी को अपने घर लाया जाता है और अनंत चतुर्दशी के दिन गणेश जी का विसर्जन किया जाता है। तो ये पूरा सप्ताह गणेश में होने वाला है, गणेश उत्सव से भरा रहेगा और इस दौरान आपको भी कुछ उपाय ज़रूर करने चाहिए क्योंकि ये विघ्नहर्ता हैं तो आपके विघ्नों को ये हर सकते हैं। तो सबसे पहले हम राशिफल के बारे में जान लेते हैं कि ये समय जो है ये कैसा रहेगा। वीडियो के अंत में कुछ उपायों के बारे में जानेंगे जो कि ये गणेश उत्सव से जुड़े हैं।
चंद्रमा की स्थिति सप्ताह की शुरुआत में आपके द्वादश भाव में होगी, यानी कि आपके बारहवें भाव में होगी कन्या राशि में। बारहवें भाव में चंद्रमा की जो स्थिति है आपके भाई बहनों के लिए तो शुभ रहेगी और आपके कार्यक्षेत्र के लिए भी अच्छी है। आप अपने कार्यक्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे और उसमें आपको अच्छी सफलता भी मिलेगी। पारिवारिक जीवन भी इस दौरान अच्छा रहेगा। हालांकि ये जो भाव होता है ये खर्चे का होता है, व्यय का होता है, हानि का होता है, तो इस दौरान खर्चे ज़रूर थोड़े हो सकते हैं आपके, लेकिन फिर भी यहाँ इस दौरान चंद्रमा की जो स्थिति है वो काफ़ी अनुकूल रहने वाली है। तो सप्ताह की शुरुआत आपकी शानदार तरीके से शुरू होगी। इसके बाद चंद्रमा प्रथम भाव में गोचर करेंगे, आपके लग्न में आ जाएंगे और आपकी राशि के जो स्वामी हैं वो शुक्र हैं और वो आपके भाग्य भाव में बैठे हैं। तो ये जो स्थिति है ये बेहद शुभ बनी हुई है, यानी राशि स्वामी भाग्य भाव में बैठे हैं, भाग्य को चमकाएंगे। इस दौरान कोई महिला आपके जीवन में आपके भाग्य को बदल सकती है। अगर आपके कार्यक्षेत्र में महिला कार्यकर्ता है, महिला सहयोगी है, तो उसके साथ से, उसके सपोर्ट से आपको कुछ ना कुछ नया यहाँ देखने को मिल सकता है, कुछ लाभ की प्राप्ति हो सकती है। आपकी आर्थिक स्थिति पर भी इसका पॉजिटिव इफेक्ट होगा, सकारात्मक प्रभाव होगा। संभावना है कि आपको कहीं ना कहीं से कुछ धन की प्राप्ति जरूर होगी। कार्यक्षेत्र के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। इस दौरान आप लाभ अर्जित करने में सफल होंगे, लेकिन साथ ही कुछ थकान भी रहेगी। आपके ऊपर काम का प्रेशर ज़्यादा हो सकता है, जिससे थकान हो सकती है। तो साथ के साथ आपको समय पर आराम ज़रूर करना चाहिए। इसके साथ ही इस समय आपकी राशि के स्वामी शुक्र और राहु केतु की उपस्थिति के चलते हुए स्वास्थ्य के प्रति सावधानी ज़रूर रखनी है। यानी धन से जुड़े मामले बहुत अच्छे होंगे, लेकिन स्वास्थ्य का आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इसके बाद मध्य में चंद्रमा की स्थिति आपके दूसरे भाव में होगी, जो कि धन का भाव है, धर्म का भाव है। और ये जो समय होगा ये आपके लिए काफ़ी अनुकूल है। वृश्चिक राशि में चंद्रमा यहाँ स्थितियों को अच्छा कर रहे हैं, आपके धर्म कर्म में रुचि को बढ़ा रहे हैं। आप बढ़ चढ़कर धर्म के कार्यों का हिस्सा बन सकते हैं और इस दौरान जो धन से जुड़े हुए कार्य हैं वो भी आपके पूरे होंगे। तुला राशि के लोगों के लिए ये पूरा सप्ताह धन के मामले में बहुत अच्छा रहने वाला है, क्योंकि जो सप्ताह का अंतिम समय होगा वहाँ गजकेसरी योग बन रहा है, क्योंकि चंद्र और गुरु की युति हो रही है, साथ में केतु भी विराजमान है। तो स्वास्थ्य का तो ध्यान जरूर रखना है, लेकिन धन से जुड़े मामलों के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल है। आपके कई तरह के जो रुके हुए कार्य थे वो पूरे हो सकते हैं।
धन कहीं फंसा हुआ था, धन वापस मिल सकता है। तो ये समय काफ़ी अनुकूल होगा। और यहाँ सूर्य मंगल का गोचर जो हुआ था उसका प्रभाव भी आपके ऊपर इन दिनों में होगा। और इस जो ये जो प्रभाव होगा इनका, यहाँ आपके निजी जीवन में, आपके कार्यक्षेत्र में शुभ फलों की प्राप्ति होगी और आपकी जो काम कंप्लीट होने की संभावनाएं हैं वो ज़्यादा रहेंगी। विद्यार्थियों के लिए भी ये समय अनुकूल रहेगा। आप जितना अधिक अपनी एजुकेशन पर फोकस करेंगे उतना अच्छा आपके लिए रहेगा। अगर आप किसी कोर्स को करना चाहते हैं, कोई कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो इस सप्ताह में ज़रूर करें, क्योंकि ये समय काफ़ी अनुकूल है। और आगे आने वाला समय, इस सप्ताह के बाद का जो समय होगा, उन दिनों में शुभ कार्य करना बहुत अधिक हितकर नहीं माना जाता। तो ये ऐसा समय है कि जब आप नए कार्य की शुरुआत भी कर सकते हैं, आप एडमिशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जो अपने करियर की तलाश में लगे हुए हैं वो अपने करियर की शुरुआत कर सकते हैं। समय काफ़ी अनुकूल आपके लिए है। पारिवारिक जीवन इस दौरान आपका अच्छा रहेगा, प्रेम जीवन भी इस दौरान अच्छा रहेगा। नौकरी करने वाले लोग, व्यापार व्यापारी लोग व्यापारी लोगों के लिए ये सप्ताह बहुत अनुकूल है। और जो नौकरी करने वाले लोग हैं उनको महिला के सपोर्ट से लाभ की प्राप्ति होगी। अब हम जानते हैं कि ये जो समय है, ये जो पूरा सप्ताह है, ये भगवान गणेश को समर्पित है। तो इस दौरान आप क्या उपाय कर सकते हैं? तो इस दौरान आप अपनी किसी इच्छा को यदि पूरा करना चाहते हैं तो आप गणेश चतुर्थी के दिन, यानी कि 22 अगस्त के दिन ही, जिस दिन भगवान गणेश की स्थापना की जाती है, उस दिन उनको केले की माला आप अर्पित करें, तो ये बहुत अच्छा दिन रहेगा। और यदि आप शादी के योग्य हैं और शादी नहीं हो पा रही है, तो इसके लिए आप इस गणेश चतुर्थी के दिन भगवान गणेश को मालपुए बनाकर उसका भोग लगाएं। ऐसा करने से जो शादी की रुकावटें हैं वो दूर हो जाएंगी। इन दिनों में आप भगवान गणेश की पूजा अर्चना ज़रूर करें समय समय पर, और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।